अब जो हमने प्रोग्राम बनाना हुए रिवर्सिंग ऑफ नंबर लेट से फोर एक्जामपल अगर हमने यूजर ने इन्पुट कराया है 123 नंबर तो उसका जो आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए 321 जस्ट डिजिट सापकी रिवर्स हो जाएं तो इसके लिए हम प्रोग्राम बनाते हैं आएए देखते हैं किस तरह से हम प्रोग्राम बनाएंगे देखें सबसे पहले हमने यहाँ पर कुछ header files declare किया है और इसके और हमने main function को यहाँ पर declare किया है अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पर एक number ले लेता हूँ int n is equal to 123 ठीक है यह variable n है जिसके अदर मैंने 123 value को initialize कर दिया है फिर मैं यहाँ पर कुछ variables declare करता हूँ int p is equal to 0 ठीक है और एक temporary variable लेता हूँ temp और एक remainder variable लेता हूँ REM के नाम से ठीक है temp के अंदर n की value आगी that means temp के अंदर 123 value आगी इसके बाद मैं यह वाला code लिखता हूँ while temp does not equal to 0 ठीक है जग तक temp 0 नहीं हो जाता फिर आप क्या करिये रिमेंड यह लास्ट डिजिट है वो एक्स्ट्राइट करिये जैसे हम अभी तक पराने programs में करते हैं temp mod 10 इसके बाद मैं यहाँ पर यह वाली line है यह important है p is equal to p star 10 plus remainder ठीक है इसके बाद semicolon और इसके बाद temp is equal to temp divided by 10 semicolon और यहाँ पर closing break of while loop और इसके बाद final मैं यहाँ पर answer को printf करा देता हूँ printf हमारा answer जो है वो p के अंदर stored है जो reverse number है printf percentile d ठीक है कॉमा और p यह हमारा reverse number को यहाँ पर print करा देगा this is the closing brace of while main function अब आईए देखते किस तरह से यह function program यह काम करता है n की value यहाँ पर 123 थी temp की value भी जो temp है वो भी यहाँ पर हमारा 123 initialize हो गया अब हम देखते हैं सबसे पहली बार जब यह लूप चलता है temp 123 does not equal to zero 123 does not equal to zero condition आपकी true हो गई that means हम यहाँ पर आगए तो सबसे पहली लाइन है remainder rem is equal to 123 mod 10 that means rem की value यहाँ पर आगई है हमारी 3 3 हमारी आगई जब second line पर हम जाएंगे p is equal to p star 10 p की initialize हमने value कियो यह 0 that means 0 star 10 plus 3 तो हमें यहाँ पर p की जो नई value जो मिलेगी that means यह वाली value यहाँ पर हमें 3 ही मिलेगी और इसके बाद temp is equal to temp divided by 10 तो temp की value original जो old value 3 हमारी थी 123 तो 123 divided by 10 करेंगे तो नई value जो temp की आएगी वो हमारी होगी 12 तो 12 को हमारी नई value होगी इसके बाद हम दुबारा loop को जब checking करेंगे second time तो temp की value है 12 12 does not equal to 0 that means यह condition true हो गई हम फिर से loop के अंदर गुसेंगे तो अब हम देखेंगे remainder is equal to temp mod 10 temp की value थी 12 12 mod 10 करेंगे हम तो हमें मिलेगा answer कितना ही 2 ठीक है तो हमें यहाँ पर value मिलेगी 2 that means second line जो हम हम value करेंगे P is equal to P star 10 P की value जो थी अब थी यहाँ पर 3 that means यहाँ पर होड़ाएगा 3 star 10 plus 2 that will be P की value होड़ाएगी 32 अब temp की value यहाँ पर आएगी temp is equal to temp temp की value थी 12 12 divided by 10 तो हमें यहाँ पर temp की नई value मिलेगी वो मिलेगी 1 अब हम फिर से जब आपस third time जब चलेगा loop तो temp की value होगी 1 1 does not equal to 0 यह condition true है that means हम फिर से third time इस loop के अंदर आएगे then हमारी होगी 1 is equal to temp जो हमारा है temp की value है हमारी rem is equal to temp हमारी 1 value है 1 mod 10 that means हमारा जो answer आएगा remainder हो आएगा 1 फिर इसके बाद p की value p is equal to p star 10 p की value थी 32 that means 32 star 10 plus remainder था 1 तो p की नई value होगी that will be 321 और इसके बाद temp is equal to हमारा होजागा 1 divided by 10 that means temp की value होजाएगी यहाँ पर 0 because हम यहाँ पर integer लेंगे तो 0 does not equal to 0 0 does not equal to 0 यह condition आपकी false होजाएगी then हम while loop में नहीं गुसेंगे और सीधे की सीधे इस line पर आदेंगे printf percentile dp to p की value जो final value third iteration के बाद हमें मिरी थी 321 विल बी printed and which is just the reverse of 123 तो इस तरह ऐसे reversing of digits का program बनता है देखिए जो palindrome वाला program है वो just reversing of number वाले program का just small extensions आ है हम अगर palindroms normally होते का है let's say for example one to one number है अगर मैं इसका reverse करूंगा digits का तो मुझे exactly one to one मिलेगा तो ये reversing करने के बाद अगर दोनों के दोनों same आते हैं number then उस type की numbers को हम palindrome बोलते हैं तो इसमें हमने normally बस इतना सा करना है अगर मैं आपसे program बोलने को कहूँ कि write a program for checking whether a number is palindrome or not तो आप reversing a number वाले program में बस आपने एक simple सी चीच add करनी है और इस code में बस हमने इतना सा add addition करना है कि यहाँ पे जो final हमारा P है इसको मैं compare करूंगा if P is equal to N अगर ये N के बराबर जो original number था N उसके बराबर हमें मिल जाता है that means reversing of digits P में हमारा जो reverse number था वो हमें मिलता है और वो अगर जो हमारा original number था उसके बराबर हो जाता है then हम यहाँ पे printf करा सकते हैं कि हमारा जो number है वो एक palindrome है ठीक है तो यह concept है इसका और अगर ऐसा नहीं है तो यहाँ पे हम else में printf करा देंगे else printf not a palindrome not a palindrome तो बड़ा ही simple सा concept है तो reversing of digits वाला program में की program है और उसके बाद हमने बस यह simple सी line उसमें add करनी है and this will be the closing brace of void main function so this is how हम चेक करते हैं कि whether a given number is a palindrome or not इस type का हमारा program बनता है तो बस्तर बड़रों, करें है झाला करना कुछ बस्तर बस्तर करें वोग्स का पला प्याट जब बस्तर बने ग की बस्तर शुरत